सभी को नमस्कार। हेलो स्टूडेंट, आज हम फिर से एक नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं और जो आज का हमारा टॉपिक होगा वो होगा Bsc part 3 का। Bsc part 3 का आज का हमारा टॉपिक होगा और जो Bsc part 3 है उसमें हम पढ़ेंगे पेपर फर्स्ट, पेपर सेकंड। और पेपर सेकंड में जो यूनिट होगी उस यूनिट का नाम है हमारा 4। और जो फोर्थ यूनिट है उस यूनिट में हम जो पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं बिहेवियर। बिहेवियर से तात्पर्य व्यवहार होता है और व्यवहार से बनी हुई विज्ञान की शाखा जो है वो कहलाती है व्यवहारिकी। व्यवहारिकी यानी अब व्यवहारिकी के लिए हम बिहेवियर का मतलब तो व्यवहार होता है और ये व्यवहार हम किसका पढ़ेंगे, एनिमल्स का पढ़ेंगे। तो हमारे साइंस में, हम्म, एक टर्मिनोलॉजी होती है for the study of animal behaviour. तो वो जो टर्म होता है उसको हम देखते हैं कि उसे क्या कहते हैं। हिंदी में तो व्यवहारिकी कहते हैं, लेकिन हम इंग्लिश टर्मिनोलॉजी में उसको ethology कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? Ethology. जो ethology है इसको हम कहते हैं व्यवहारिकी। और व्यवहारिकी का मतलब होता है study of animal behaviour, study of animal behaviour. The branch of science which deals study of animal behavior known as ethology. तो हमारी जो फोर्थ यूनिट है उसमें आज हम इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे किसका, बिहेवियर का, और उसके बाद में हम जो है आगे इस लेसन को बढ़ाएँगे अगले वीडियोस में। तो सबसे पहले तो हमें मालूम हो गया है कि ethology वास्तव में है क्या। यह है एनिमल बिहेवियर की स्टडी करने की ब्रांच है साइंस की। तो उसके थ्रू क्या है कि हम इसको स्टडी करते हैं। आपको फोर्थ यूनिट का सिलेबस ज़रूर पता होना चाहिए, जिसमें कि हम एनिमल बिहेवियर के जो विभिन्न प्रकार के एनिमल बिहेवियर है, various types of animal behaviour, उसकी चर्चा करते हैं। और साथ में जो मेथड है स्टडी करने के एनिमल बिहेवियर के वो पढ़ेंगे, और रोल ऑफ रोल ऑफ जो हार्मोन्स है और फिरोमोन्स है बिहेवियर में, उनका क्या काम है, उनका क्या रोल है, उसको पढ़ेंगे और बायोलॉजिकल रिदम्स क्या होती है उसके बारे में स्टडी करेंगे। तो ये हमारा पहला चैप्टर होगा जो कि इंट्रोडक्शन होगा अबाउट बिहेवियर। अब इस बिहेवियर को यानी व्यवहार को समझने के लिए आपको ये मालूम होना चाहिए कि जैवमंडल में कोई भी जीव अकेला नहीं रह सकता। उसे अपने स्वयं की क्रियाओं के साथ साथ जैवमंडल में जो बहुत सारे घटक होते हैं उन घटकों से भी काम यानी समन्वय रखना पड़ता है। और जो हमारा जैवमंडल है उसमें विभिन्न प्रकार के आवास जो होते हैं उन आवासों में रहने वाले जो भांति भांति के जीव हैं और पेड़ पौधे हैं, जो हमारे एबायोटिक और बायोटिक फैक्टर है, इन सारे फैक्टर्स का जो इंटर रिलेशनशिप है उसके आधार पर उसके प्राणी के व्यवहार में जो परिवर्तन देखने को मिलते हैं। तो बहुत लंबी चौड़ी बातें हैं, क्योंकि हम एनिमल बिहेवियर में बहुत सारा फ्लक्चुएशन देखते हैं। जैसे कि आप पक्षियों का संगीत सुनते हैं, भंवरों का गुंजन सुनते हैं, नवजात जंतुओं की क्रीड़ाएं देखते हैं, जंतुओं का आपसी संघर्ष देखते हैं, जंगल में मोर का नृत्य देखते हैं, जंतु की विभिन्न प्रकार की जो आवाज़ें हैं उन क्रियाओं को देखते हैं। तो व्यवहार वास्तव में है क्या, तो बिहेवियर को हम कैसे डिफाइन करें? तो एक दिखाई देने वाली अनुक्रिया है जो कि प्राणी पर्यावरण के कारण प्रदर्शित करता है। यानी कोई भी प्राणी होगा, जो प्राणी होगा वो पर्यावरण के प्रति, पर्यावरण के प्रति यानी कोई भी एनिमल एनवायरनमेंट के अगेंस्ट कुछ अनुक्रिया करता है, अनुक्रिया का प्रदर्शन करता है, और जो अनुक्रिया का ये प्रदर्शन करता है उस अनुक्रिया प्रदर्शन, अब पर्यावरण कौन सा हो सकता है, आंतरिक भी हो सकता है और बाह्य भी हो सकता है। तो इसका जो प्रदर्शन है वही प्राणी का व्यवहार होता है। वही प्राणी का क्या होता है, व्यवहार होता है। व्यवहार का मतलब मैंने समझा दिया कि कोई भी प्राणी होता है वो पर्यावरण के प्रति अपने द्वारा कुछ अनुक्रियाओं का प्रदर्शन करता है और वो प्रदर्शन का सम्मिलित रूप ही क्या कहलाता है, व्यवहार कहलाता है। अब जो ये पर्यावरण के प्रति प्रदर्शन है, पर्यावरण के प्रति प्रदर्शन है, तो इसको आप व्यवहार के रूप में कैसे दर्शाएंगे? तो पर्यावरण के घटक तो कई होते हैं जो कि बहुत सारे हैं, लेकिन मेजर कैटेगरी इनकी दो ही हैं। तो इसको आप व्यवहार को इस तरह से मॉडिफाई कर सकते हैं कि कोई भी प्राणी होगा, कोई भी प्राणी होगा, इस प्राणी के कुछ आंतरिक, इस प्राणी का कुछ आंतरिक उद्दीपन इसको प्रभावित करेंगे। तो कुछ ऐसे उद्दीपन होंगे जो बाह्य वातावरण में होंगे, तो दोनों प्रकार के उद्दीपन होंगे। यानी हर प्राणी को उसका आंतरिक और उसका बाह्य पर्यावरण प्रभावित करता है। और ये जब प्रभावित करेगा तो इस कंडीशन में क्या होगा, इस कंडीशन में ये जो प्राणी होगा वो क्या करेगा, रेस्पॉन्स करेगा, अनुक्रिया करेगा। स्टिमुलेशन के प्रति रेस्पॉन्स होता है, तो वैसे ही क्या करेगा, ये प्राणी अनुक्रिया करेगा। और ये जो अनुक्रिया कर रहा है, इसके बाद में जो हमें दृष्टिगोचर होगा, इस अनुक्रिया के फलस्वरूप जो हमें दृष्टिगोचर होगा वो उस प्राणी का क्या होगा, व्यवहार होगा। तो व्यवहार की डेफिनेशन निकल के आ गई कि किसी भी प्राणी को उसका बाह्य और आंतरिक वातावरण जो है वो प्रभावित करता है, वहाँ से कुछ उद्दीपन बनते हैं, वो उद्दीपन के प्रति प्राणी अनुक्रिया करता है और अनुक्रिया करने से उसकी जो प्रदर्शित करने की क्रिया है वो क्रिया आपको देखने को मिलती है, जिसे कि व्यवहार के रूप में हम परिभाषित करते हैं। अब यहाँ पर आप ये ज़रूर बता सकते हैं कि सब जो बाह्य और आंतरिक उद्दीपन हैं वो कौन-कौन से हो सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आंतरिक उद्दीपन लेता हूँ इस तरफ। तो आंतरिक उद्दीपनों में हम किसकी चर्चा कर सकते हैं? आंतरिक उद्दीपनों में देखिए आप कार्य की, यानी जो फिजियोलॉजी है उसकी, उसकी चर्चा कर सकते हैं। इसके अलावा पेशीय जो क्रियाएं होती हैं वो पेशी तंत्र आ जाएगा। इसके अलावा तंत्रिका तंत्र की क्रियाएं आ जाएगी। ये इसके अलावा शरीर के अंदर चलने वाली अंतःस्रावी जो तंत्र है, अंतःस्रावी तंत्र, उसकी क्रियाएं सारी आ जाएगी। इसके अलावा और देखना चाहो आप तो आपको उपापचय मिल जाएगी, उपापचय क्रियाएं। इसके अलावा होम्योस्टेसिस। तो ये बहुत सारे ऐसी क्रियाएं हैं जो कि उसके आंतरिक उद्दीपन के रूप में प्राणी को प्रभावित करती है। तो ये सारे आंतरिक उद्दीपन हो जाएंगे इस तरफ। और अगर इस तरफ हम बाह्य उद्दीपनों की बात करें तो यहाँ पर आप ताप की बात कर सकते हो, आर्द्रता की बात कर सकते हो, या प्रकाश की बात कर सकते हो, पीएच की बात कर सकते हो। इसके अलावा आप किसकी बात कर सकते हो, वायु की बात कर सकते हो, और आप बहुत सारे मृदीय कारक होते हैं तो मृदा की बात कर सकते हो। तो ये जो सारे एग्जाम्पल हम यहाँ देख रहे हैं, ये सारे के सारे किसके एग्जाम्पल होंगे? ये बाह्य उद्दीपनों के एग्जाम्पल होंगे। तो यहाँ एक बात बिल्कुल स्पष्ट हो जाती है कि जो भी प्राणी है अपने आसपास के जो भी सजीव और निर्जीव वातावरण हैं उससे संबंध बनाए रखता है। प्राणी पर्यावरण के जो परिवर्तन होते हैं उनके साथ साथ स्वयं में भी परिवर्तन करता है, और इस परिवर्तन के फलस्वरूप जो प्रदर्शित क्रियाएं हैं उन प्रदर्शित क्रियाओं से मिलकर के जो हमें सीन होता है वही क्या कहलाता है, व्यवहार कहलाता है। तो ये व्यवहार की डेफिनेशन हुई। सजीवों को वैसे आप प्रारंभ से दो गुटों में, दो वर्गों में बांटते आए हैं, पादप और जंतु, और इन दोनों गुटों में सर्वविदित केंद्रीय अंतर यही होता है कि अधिकांश जंतु सक्रिय रूप से गतिशील होते हैं, जबकि प्लांट्स जो हैं वो एक जगह स्थिर रहते हैं। जंतुओं में जो सक्रिय गतिशीलता के कारण जो लक्षण उत्पन्न हो रहे हैं उन्हें ही हम एनिमल बिहेवियर की संज्ञा देते हैं। एनिमल बिहेवियर के अंतर्गत हम जंतुओं की गतिशीलता, उसके प्रकार, उसकी विधि, इन सब के बारे में अध्ययन करते हैं, जिसमें कि उसकी ग्लैंडुलर, सिक्रेटिव, मस्कुलर अनुक्रियाएं सारी सम्मिलित हो जाती है, जो कि आंतरिक और बाह्य वातावरण के कारण उत्पन्न होती है। उससे प्राणी का जो कम्युनिकेशन है, जो उसका कर्टसिप व्यवहार है, कर्टसिप है यानी प्रणय निवेदन है, संचार के साधन हैं, किस तरह से वो बातचीत करता है, उसके जो कॉग्निटिव सेंस हैं, जो साइकोलॉजिकल सेंस हैं, जो मनोवैज्ञानिक सेंस हैं, वो सारे के सारे चेंज हो जाते हैं। तो प्राणियों का जीवित रहना उनका वातावरण से बनाए संबंधों पर ही निर्भर करता है। अतः अनुकूलित संबंध जो कि प्राणी और पर्यावरण के मध्य होता है वही व्यवहार कहलाता है। तो व्यवहार की एक कॉन्जुगेटेड अगर हम परिभाषा दें तो हम ये कह सकते हैं प्राणी और वातावरण के मध्य एक तरफ प्राणी होगा और दूसरी तरफ पर्यावरण होगा, और इन दोनों का जो इन दोनों का जो अनुकूलतम संबंध होगा, जो दोनों के लिए ज़रूरी है, दोनों ही जो है उसके लिए अनुकूलित जो संबंध होगा, वो अनुकूलित संबंध ही क्या कहलाएगा, वो अनुकूलित संबंध ही व्यवहार कहलाएगा। तो ये आज का हमारा जो टॉपिक था अबाउट व्यवहार, जिसको कि आपने बिहेवियर कहा है, और बिहेवियर जो है साइंस की जिस ब्रांच के अंदर स्टडी किया जाता है animal behaviour study in science branch, वो साइंस ब्रांच क्या कहलाती है? Ethology कहलाती है। तो ये जो अनुकूलित संबंध की बात हुई प्राणी और पर्यावरण के बीच में, उसे ही हम क्या करते हैं, व्यवहार के रूप में रखते हैं। एक कोशिकीय प्राणियों में तो आप जानते हो कि सेंस ऑर्गन बहुत वेल डेवलप्ड नहीं होते और नहीं होते, फिर भी कुछ उद्दीपनों के प्रति वो अनुक्रियाएं प्रदर्शित करता है। और जो यूनिसेलुलर एनिमल्स होते हैं जो कि बिना सेंस ऑर्गन के भी स्टिमुलस के प्रति रेस्पॉन्स दिखाते हैं, वो सारे रेस्पॉन्स टैक्सिस कहलाते हैं। और उन टैक्सिस की बात हम अगले वीडियो में करेंगे, जिससे कि उनके व्यवहार को हम समझ सकें। तब तक इस वीडियो में हमने जो अब तक पढ़ा उसको फिर से मैं एक बार रिवाइंड करता हूँ। ये हमने जो यूनिट फोर है उसमें हमने पढ़ा है introduction of introduction introduction of behaviour, पहला वीडियो आज हमारा। और स्टडी ऑफ एनिमल बिहेवियर विज्ञान की जिस शाखा में किया जाता है उसे Ethology कहते हैं। प्राणी पर्यावरण के प्रति अनुक्रियाओं का जो प्रदर्शन करता है वही व्यवहार की श्रेणी में आता है। और जो पर्यावरण है वो आंतरिक आंतरिक कारक और बाह्य कारक, या मैं कहूँ आंतरिक और बाह्य उद्दीपन दोनों ही प्राणी को प्रभावित करते हैं और उनके प्रति जो प्राणी है वो अनुक्रिया दिखाता है और वो अनुक्रिया का प्रदर्शन व्यवहार कहलाता है। इसलिए हम प्राणी और पर्यावरण के बीच में जो अनुकूलित संबंध के प्रति जो हमें दृष्टिपात होता है उसे ही हम व्यवहार की श्रेणी में रखते हैं। तो इस तरह से आज का हमारा जो टॉपिक था व्यवहार के बारे में, उसकी डेफिनेशन के बारे में, किस तरह से व्यवहार को हम डिनोट कर सकते हैं और किस तरह से उसे हम दिखा सकते हैं ऑन the paper, तो उसे हमने समझा। अगले वीडियो में हम व्यवहार का ये अगला टॉपिक पार्ट नंबर टू लेके आएँगे, जिससे कि हम उसके बारे में और डिटेल में समझ सकें। तब तक के लिए आप सभी का शुक्रिया और धन्यवाद।